दोस्तों, आज हमारे पास kitchen में यूज होने वाली chimney की ये पीसीबी आई है रिपेयरिंग के लिए। ऑटो क्लीन फीचर के साथ ये chimney है और उसकी ये पीसीबी है। नॉट वर्किंग कंडीशन में, काम ना करने की स्थिति में ये हमारे पास पीसीबी आई है। साथ में इसका जो डिस्प्ले पैनल भी है, स्विच पैनल भी है जिसमें इसके स्विचेज होते हैं और ये आपका डिस्प्ले होता है, वो इसके साथ में कनेक्टर के साथ हमारे पास आया है। दोस्तों, इसको पीसीबी को हमने इस एनक्लोजर से बाहर निकाला और चेक किया तो हमारे को यहाँ पे इस एरिया में काफी डार्क स्पॉट मिला, यानी कि बर्न्ट कंडीशन में ये थी। अभी हमने इसको थोड़ा क्लीन कर दिया है, लेकिन यहाँ पे काफी ज्यादा डार्क स्पॉट था, यानी कि ये जली हुई थी। अभी भी अगर आप इसको गौर से देखेंगे तो ये जो एसएमटी के रेजिस्टेंस और ये सिक्स पिन की जो आईसी है ये यहाँ पे बर्न्ट है, जली हुई है। अब हमें नहीं पता कि ये आईसी का नंबर क्या है, ये रेजिस्टेंस का नंबर क्या था यहाँ पे, क्योंकि रेफरेंस के लिए हमारे पास दूसरी पीसीबी अवेलेबल नहीं है। अगर दूसरी पीसीबी रेफरेंस के लिए अवेलेबल होती भी तो मेरे पास तो ये संभावना भी है कि ये सिक्स पिन की जो आईसी है मेरे पास शायद नहीं होती। तो इस कंडीशन में, जिस परिस्थिति में हमें ये नहीं पता कि यहाँ पे कंपोनेंट क्या लगेगा और वो कंपोनेंट हमारे पास ना हो, वो आईसी हमारे पास ना हो, जैसे अब मेरे पास ना तो ये आईसी है और ना ही मुझे इसका नंबर पता है, तो हम इसको कैसे repair करें, कैसे इसको वर्किंग कंडीशन में लेकर आएं। बहुत इंटरेस्टिंग Video है, Video को पूरा जरूर देखें, आप लोगों को काफी कुछ सीखने को मिलेगा। नए हैं तो चैनल को सबसे पहले सब्सक्राइब कर लें और बाकी वीडियोस को देखने के लिए चैनल की प्लेलिस्ट पे जाके आप हर तरह के अप्लायंसेज की रिपेयरिंग सीख सकते हैं। 400 के आसपास हमने वीडियोज अपलोड की हैं, इंडक्शन की, एसएमपीएस की, इन्वर्टर की, स्टेबलाइजर की या एलईडी की, स्ट्रीट लाइट की, काफी तरह के जो अपने अप्लायंसेज हैं, इंस्ट्रूमेंट हैं, उनकी रिपेयरिंग की वीडियोज हमने अपलोड की हैं। जाकर के सभी वीडियोज को देख के आप रिपेयरिंग सीख सकते हैं। अब इसको अगर दोस्तों आप बड़े गौर से इसको ऑब्जर्व करेंगे, महसूस करेंगे, देखेंगे तो आपको ये एक लाइन यहाँ पे दिखाई दे रही है, एक मार्किंग यहाँ पे दिखाई दे रही है, नजर आएगी, जो कि इस पीसीबी को दो हिस्सों में बांट देती है। ये जो डार्क ब्लैक जो आपको मार्किंग दिखाई दे रही है, ये पीसीबी को दो हिस्सों में बांटती है। एक हिस्सा वो है जिसमें आपकी हाई वोल्टेज यानी कि पावर डिवाइसेस लगे हैं एक ये एरिया है इस लेफ़्ट कॉर्नर में, बॉटम में, जिसमें ये आईसी लगी है। साथ में ये जो एरिया है ये कंट्रोल का एरिया है, लो वोल्टेज का एरिया है, जिसमें वोल्टेज ज़्यादा नहीं है, कम वोल्टेज पे ये सर्किट यहाँ पे काम करता है। यहाँ पे हाई वोल्टेज है, एसी 230 वोल्ट भी है, डीसी 325-30 वोल्ट भी है, यानी कि ये हाई वोल्टेज का एरिया है पूरा, जिसमें आपका ये एसएमपीएस का एरिया आ गया है, साथ में ये रिले का एरिया है। मैं दूसरी साइड से भी आपको दिखा देता हूं। वो एरिया ये है दोस्तों, ये वाला, जिसमें रिले पे यहाँ पे 230 वोल्ट आती है, यहाँ पे 325-30 वोल्ट आती है, 350 के आसपास भी आती है कभी कभी। और ये एरिया में इनपुट एसी रहती है पूरी, ये एसी यहाँ पे कनेक्टेड है। तो ये एसएमपीएस और रिले का जो एरिया है ये हाई वोल्टेज का है, और ये आपका लो वोल्टेज का एरिया है जहां पे आपके कंट्रोल सिग्नल जाते हैं या फिर आते हैं। ये जो आपका स्विचेस का एरिया है या डिस्प्ले का एरिया है, डिस्प्ले की जो पीसीबी है, यहां से सिग्नल आते हैं आपके, उस हिसाब से फिर ये रिले को ऑपरेट करती है या लाइट को ऑन करती है। छह स्विचेस हैं तो यहाँ पे वायर हैं यहाँ पे उनके लिए। इसको हमने स्टडी किया तो दोस्तों ये जो वायर हैं, ये कनेक्टर है, यहाँ पे लिखा हुआ है बड़े साफ साफ अक्षरों में। सबसे ऊपर की वायर है ये क्लीन है, यानी कि क्लीन वाला जो स्विच प्रेस करेंगे तो यहाँ पे सिग्नल आएगा। उसके बाद लो, मीडियम और हाई, ये आपका जो फैन होता है, फैन की स्पीड को कंट्रोल करने के लिए तीन वायरें हैं, तीन स्विचेस से आती हैं। उसके बाद दोस्तों नीचे लैंप का है, यानी कि उसके ऊपर जो लाइट होती है उसके लिए एक वायर है। उसकी जो सेकंड लास्ट है वो ग्राउंड है, और लास्ट की जो है वो प्लस आठ वोल्ट है, यानी कि ये आठ वोल्ट पे अभी इसमें दिखाया हुआ है कि आठ वोल्ट पे ऑपरेटेड है, लेकिन मुझे लगता है ये आठ वोल्ट पे नहीं, ये बारह वोल्ट पे है, क्योंकि जो रिले है वो बारह वोल्ट की है। अब जो हमारा नुकसान हुआ है दोस्तों, जो फॉल्ट है, उसमें ये चारों डायोड खराब हैं और नीचे की आईसी कुछ एसएमटी कंपोनेंट यहाँ पे खराब है जो मेरे पास नहीं है। अब हम क्या करके देख सकते हैं कि ये जो यहाँ पे एसएमपीएस है, जिससे एसी को डीसी कन्वर्ट करके उसकी स्विचिंग करके यहाँ पे दोबारा से ये जो ट्रांसफार्मर है हाई फ्रीक्वेंसी का, इस पे स्विचिंग करवा के इसकी सेकेंडरी पे जो लो वोल्टेज आती है उसको ये जो डायोड है उसको रेक्टिफाई करके डीसी करके और ये आपका फिल्टर कैपेसिटर लगा है यहाँ पे वो आती है। इसमें आठ वोल्ट लिखा हुआ है, मुझे लगता है बारह वोल्ट आती है। तो यही एरिया में दिक्कत है। तो मैं क्या करूंगा कि इस एरिया को यूज ना करके मैं एक बारह वोल्ट और दो एम्पियर का एक एसएमपीएस यूज करूंगा, जिससे हम इसको डायरेक्ट चलाने की कोशिश करेंगे। आगे बढ़ते हैं। तो अब हम क्या करेंगे, ये जो एसएमपीएस सर्किट है इस सर्किट की जगह पे हम अपना एक 12 वोल्ट 2 एम्पियर का एसएमपीएस यूज करेंगे।
ये एक एस एम पी एस है बारह वोल्ट दो एम्पेयर का, इसको यूज करेंगे। मार्केट में आपको इजीली मिल जाता है। क्योंकि इसमें स्पेस कम होती है, इस एस एम पी एस को हम यहाँ पे सेट नहीं कर सकते हैं। तो इस एस एम पी एस की जो पीसीबी है, उस पीसीबी को निकाल के हम इस एरिया में सेट करेंगे। उसके लिए मैं ये जो कंपोनेंट हैं इनको यहाँ से रिमूव करूंगा। इस कैपेसिटर को, इस ट्रांसफार्मर को, यहाँ पे जो कंपोनेंट लगे हैं इनको रिमूव करूंगा। और चार यहाँ पे माउंटिंग जो आपके स्पेसर होते हैं, स्पेसर की मदद से, ग्लू की मदद से यहाँ पे इसको माउंट करूंगा। पहले चेक कर लेते हैं कि हम जो जैसा सोचते हैं क्या वैसा हम इसको ऑन कर पाएंगे क्या। उसके लिए दोस्तों मैं यहाँ पे एक कनेक्शन को रिमूव करता हूं। पहले तो ये जो आपका रेक्टिफायर के लिए डायोड है, ये नेगेटिव आपका यहाँ पे डायरेक्ट कैपेसिटर पे गया है इस हाई फ्रीक्वेंसी ट्रांसफार्मर का। ये जो एरिया है जिसपे डायोड का कनेक्शन है, तो इस डायोड को पहले मैं यहाँ से रिमूव कर देता हूँ, एक एंड को निकाल देता हूँ, फिर डायरेक्ट कैपेसिटर पे हम इसको चेक कर लेंगे, ताकि अगर प्राइमरी से कोई अगर करंट सिंक करे तो वो दिक्कत ना हो। इस डायोड को सिंपल निकालेंगे तो ये सर्किट आपका अलग हो जाएगा। उसके बाद हमें पूरे सर्किट को निकालना ही है, एक बार चेक करने के लिए ऐसा कर लेते हैं। इसको मैंने एक एंड से कट करके निकाल दिया। साथ में जो हमारे इनपुट के ऊपर जो रेक्टिफायर के लिए चार डायोड थे उनको भी मैंने ओपन कर दिया। वो शॉर्ट हैं, मैं चेक करवा देता हूं आपको। ये जो डायोड हैं ये शॉर्ट हैं यहाँ पे। उसके बाद जो एसएमटी कंपोनेंट हैं वो भी खराब हैं, चारों ही डायोड शॉर्ट हैं। हालांकि इनको हमें निकालना ही था, इसलिए मैंने पहले ही इनको भी कट कर दिया क्योंकि शॉर्ट थे। इस अकेले को निकाल के भी हमारा काम हो जाएगा इस डायोड को। अब मैं दोस्तों क्या करूंगा कि यहाँ पे आप ध्यान से इसके पॉजिटिव और नेगेटिव को देख के, ये जो इलेक्ट्रोलाइटिक कैपेसिटर है इसका नेगेटिव ये है, ये यहाँ पे नेगेटिव है और ये आपका पॉजिटिव है। यहाँ पे मैं एक एस एम पी एस से सप्लाई को कनेक्ट करने की कोशिश करता हूँ। मेरे पास ये 12 वोल्ट का एस एम पी एस सप्लाई है। अगर ये ऑन हो जाता है तो फिर हम इस एरिया को पूरे को निकाल के यहाँ पे इस पीसीबी को यहाँ पे अच्छे से एडजस्ट कर देंगे। ये ऊपर नेगेटिव है और नीचे आपका ये पॉजिटिव है। एक बार मैं टच कर लेता हूं इसको। ये दोस्तों यहाँ पे ऑन हो गई है, यानी कि ऐसा हम कर सकते हैं। ये हमारी अब ये जो chimney है इस एरिया को हमने बाईपास किया, डायरेक्ट 12 वोल्ट इस पे कैपेसिटर पे कनेक्ट की, तो ये हमारा काम हो गया है। अब इसको कनेक्ट करने में हमें एक दो बिंदुओं को ध्यान रखना है, वो भी मैं बता देता हूं आपको कि क्या क्या इसका ध्यान रखना है।
सबसे पहले मैं इस एरिया को यहाँ पे साफ कर लेता हूँ। इस पीसीबी के ऊपर लगे हुए सभी कंपोनेंट हमने यहाँ पे निकाल लिए हैं। इनको भी हम कहीं ना कहीं यूज कर सकते हैं क्योंकि इसमें यूज होने वाले ही कंपोनेंट हैं। ये आपका इलेक्ट्रोलाइटिक कैपेसिटर है, छोटे-छोटे इलेक्ट्रोलाइटिक कैपेसिटर हैं, ऑप्टो कपलर है, बॉक्स टाइप कैपेसिटर हैं, जो भी हैं आप इनको अलग से यूज कर सकते हैं, इसमें छोड़ने का कोई लॉजिक नहीं है। हमें यहाँ पे स्पेस चाहिए थी, वो स्पेस भी मिल गई है, कंपोनेंट भी हम यूज कर सकते हैं। दोस्तों आप चाहें तो इस कैपेसिटर पे डायरेक्ट पॉजिटिव और नेगेटिव कनेक्ट कर सकते हैं एसएमपीएस का। मैंने सेफ्टी पॉइंट ऑफ व्यू से यहाँ पे दो डायोड को यूज कर लिया है, बी वाई थ्री नाइन नाइन। एक डायोड को पॉजिटिव पे कनेक्ट कर दिया कैपेसिटर के और एक नेगेटिव पे। पॉजिटिव वाले को इस तरीके से लगाया है ताकि उसके जो हमारे एसएमपीएस की जो पॉजिटिव है वो उस डायोड के एनोड पे कनेक्ट करें और उसका जो कैथोड है वो कैपेसिटर के पॉजिटिव पे जाएगा। इसी तरीके से नेगेटिव पे भी एक हमने डायोड कनेक्ट कर दिया है ताकि हमारा जो एसएमपीएस का नेगेटिव है वो उसके कैथोड पे कनेक्ट होगा और उसका जो एनोड है वो कैपेसिटर के नेगेटिव पे जाएगा, ताकि एक तो हमारे को यहाँ पे एक वोल्ट का ड्रॉप मिल जाएगा टोटल, और दूसरा अगर हमारी पोलैरिटी उल्टी लग जाती है हमारे एसएमपीएस की तो हमारा नुकसान यहाँ पे नहीं होगा। मैं करके दिखाता हूँ आपको। मान लीजिए ये एसएमपीएस है, हालांकि हम एसएमपीएस की पीसीबी यहाँ पे लगाएंगे, फिलहाल मैं चेक करवा देता हूँ एसएमपीएस को ही। ये भी अच्छे से कनेक्ट नहीं हुआ है, ये देखिए ये कनेक्ट हो गया है। अगर हम उल्टा करके लगाएंगे तो ये आपका ऑपरेट नहीं होगा क्योंकि डायोड जो है रिवर्स में काम नहीं करता है। दोस्तों ये जो पीसीबी हमारे एसएमपीएस 12 वोल्ट एसएमपीएस की जो पीसीबी थी उसको हमने एनक्लोजर से बाहर निकाल लिया है। नेगेटिव पॉजिटिव को इस डायोड पे कनेक्ट कर दिया है, स्लीव को उसके ऊपर से लगा दिया ताकि एक दूसरे से वो टच ना हो। न्यूट्रल और लाइन हमने डायरेक्ट यहाँ पीसीबी के यहाँ से कनेक्ट कर दिया है। दो कंपोनेंट को हमने छोड़ दिया था जिसमें आपका ये ग्लास फ्यूज है और एक ये एमओवी है, जिससे हमारी प्रोटेक्शन यहाँ पे डबल हो जाती है। हालांकि एमओवी और फ्यूज इसमें भी होता है, फिर भी हमने एमओवी और जो ये आपका ग्लास फ्यूज है इसमें भी एच टी छोड़ दिया है क्योंकि यही न्यूट्रल लाइन जो है वो आपकी रिले के थ्रू फैन को भी जाती है। हमें अलग-अलग वायर ना कनेक्ट करनी पड़े, ये जो लीड है वो आपकी एच टी यहाँ पे यूज हो जाएगी। हमने कनेक्ट भी कर दी है मेन सप्लाई पे, तो ये पूरा यहाँ पे सेट हो गया है। पीसीबी का साइज भी हमने सेलेक्ट किया था तो एच टी यहाँ पे ये सेट हो जाएगा इसमें। हालांकि हम इसके ऊपर जो ट्रांसफार्मर में पेपर यूज करते हैं उसके अंदर इसको रैप करके लगाएंगे ताकि ये हीट होके पेपर भी ना खराब हो और ये एक दूसरे से टच होने की संभावनाएं इसकी यहाँ पे कम हो जाए। दोस्तों हमने यहाँ पे इसको अच्छे तरीके से repair कर लिया है। इसको मैं अंदर माउंट करूं उससे पहले मैं आपको रन करके दिखा देता हूं इसको।
ये हमारा ऑन हो गया है। अभी हमारा टच भी यहाँ पे काम करेंगे। ये देखिए, यानी कि अब ये हमने बिल्कुल अच्छे तरीके से इसको repair कर लिया है। आप भी कोशिश करें, थोड़ी सी एक्सरसाइज करनी पड़ती है, थोड़ा सा दिमाग लगाना पड़ता है, लेकिन solution कुछ ना कुछ निकल ही जाता है। बस पॉजिटिव रहें, सकारात्मक रहें, उससे solution निकल ही जाएगा। किसी भी चीज से जल्दी से आप हार ना माने। बाकी वीडियोस को देखने के लिए दोस्तों आप हमारे चैनल की प्लेलिस्ट पे जाके सभी वीडियोस को देख सकते हैं, रिपेयरिंग सीख सकते हैं। स्टूडेंट के लिए भी हमने थ्योरेटिकल और प्रैक्टिकल के कॉम्बिनेशन वीडियोस अपलोड किए हैं, उनको भी स्टूडेंट जाके सीखें, देखें। और अगर आपको वीडियोस पसंद आती हैं तो उनको लाइक और शेयर कर सकते हैं अपने फ्रेंड सर्कल में। नए हैं तो चैनल को सब्सक्राइब कर लें, बेल आइकन दबा दें ताकि नोटिफिकेशन आप लोगों को लगातार मिलती रहे। Thank you दोस्तों।